हाय फ्रेंड्स, DIVYAGYAN चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है और मैं हूं पंकज राय। आज मैं आप सभी के लिए Hindi practice paper set number 24 लेकर के आया हूं। यह क्वेश्चन पेपर या practice set paper PGT, TGT और नेट की परीक्षा देने वाले तीनों अभ्यर्थी तीनों तरह के अभ्यर्थियों के लिए लाभकारी है। हालांकि TGT की परीक्षा हो चुकी है, लेकिन PGT और नेट वाले इसको देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, शांत रस को महत्व देते हुए किस आचार्य ने तत्वज्ञान को उसका स्थायी भाव माना है? सही उत्तर है अभिनव गुप्त ने, ऑप्शन सी सही है। दूसरा प्रश्न है, रससूत्र में किन दो शब्दों की व्याख्या अपेक्षित रही है? दूसरे का ऑप्शन डी सही है, संयोग और निष्पत्ति। तीसरा प्रश्न देखते हैं मित्रों, आचार्य कुंतक ने वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली को क्या नाम दिया है? इसका सही उत्तर है इसका सही उत्तर है तीसरे का ऑप्शन सी, सुकुमार विचित्र मध्यम मार्ग। चौथा प्रश्न देखते हैं, दृष्टिकूट पदों में कौन सा दोष पाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन बी, क्लिष्टत्व दोष। क्लिष्टत्व का मतलब होता है कठिनता का दोष। दृष्टिकूट पद पढ़ने के बाद जल्दी उसका अर्थ निकाल पाना कठिन होता है, इसलिए इसको कट, इसमें कठिनत्व या हम कह सकते हैं क्लिष्टत्व दोष पाया जाता है। पांचवां प्रश्न, लोक व्यवहार में प्रयुक्त न होने वाले शब्दों का काव्य में प्रयोग करने पर कौन सा दोष माना जाता है? सही उत्तर है पांचवें का ऑप्शन बी, अश्लीलत्व दोष, यानी अश्लीलता माना जाता है। छठवां प्रश्न, काव्य में अनावश्यक शब्दों का प्रयोग होने पर कौन सा दोष होता है? छठवें का सही ऑप्शन है अधिक पदत्व। काव्य में अध, अगर आवश्यकता से अधिक शब्दों का प्रयोग कर दिया जाए तो वह अच्छा नहीं लगता। काव्य वही अच्छा होता है और प्रभावकारी होता है जिसमें शब्द कम आए। सातवां प्रश्न, कार्य और कारण में संगति न होने पर कौन सा अलंकार होता है, यहां होना चाहिए। सातवें का सही उत्तर है ऑप्शन सी, असंगति। चलिए आठवां प्रश्न देख लेते हैं, कारण न होने पर भी यदि कार्य संपन्न हो रहा हो तो वहां कौन सा अलंकार माना जाता है? आठवें का ऑप्शन ए सही है, विभावना। नौवां प्रश्न देख लेते हैं, कारण सहित उपमेय का उत्कर्ष जहां दिखाया जाए वहां पर कौन सा अलंकार होता है? उपमेय मतलब जिसकी उपमा दी जाए और उपमान मतलब होता है जिससे दी जाए। तो नौवें का ऑप्शन डी सही है, व्यतिरेक। दसवां प्रश्न, कहें कवि बेनी ब्याल की चतुराई लीनी, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? दसवें का ऑप्शन ए सही है, यमक अलंकार है। आगे देखिए ग्यारहवां प्रश्न। ग्यारहवां प्रश्न है, ध्वनि को काव्य की आत्मा इनमें से किसने स्वीकार किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप भी दिमाग लगाइए। आचार्य वामन, आचार्य कुंतक, आचार्य आनंद देव या आचार्य भामह। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, आचार्य आनंदवर्धन। बारहवां प्रश्न है, वीर रस प्रधान रचना में कौन सा गुण होता है? तो मैं बता दूं, जैसे सामान्य तौर पर तीन गुण होते हैं, ओज, प्रसाद और माधुर्य। तो इसमें जो है ओज गुण होता है, क्योंकि जोशीली होती है कविता वीर रस वाली। आगे तेरहवां प्रश्न है, इनमें से कौन सी विशेषता स्वच्छंदतावाद की नहीं है? तेरहवें का सही उत्तर है ऑप्शन डी, अराष्ट्रीयता। चौदहवां प्रश्न है, बिंब अविधा की अपेक्षा लक्षणा और व्यंजना पर आधारित होता है, यह कथन किस समीक्षक का है? चौदहवें का सही उत्तर है ऑप्शन बी, केदारनाथ सिंह का। पंद्रहवां प्रश्न है, दिवा स्वप्न अथवा दुख दुस्वप्नात्मक बिंब का दूसरा नाम क्या है? अब देख लीजिए पंद्रहवें का ऑप्शन सी सही है, फैंटेसी, मतलब कोरी कल्पना होती है, इसीलिए उसको दिवा स्वप्न कहा गया है। सोलहवां प्रश्न, काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, यह परिभाषा इनमें से किस आचार्य ने दी है? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, दंडी ने। सत्रहवां प्रश्न है, भूषण बिनु न विराजई कविता वनिता मित, मतलब कविता बिना भूषण के, बिना भूषण का मतलब है आभूषण के, सुंदर नहीं लगती, अच्छी नहीं लगती, प्रभावकारी नहीं होती। तो सत्रहवें का ऑप्शन सी सही है। यह किसका कथन है? केशव जी का कथन है। अब उसी से मिलता जुलता प्रश्न अठारहवां देख लेते हैं। इनमें से कौन सा हिंदी कवि अलंकारों को काव्य का प्राण तत्व मानता है? तो सही उत्तर है अठारहवां का ऑप्शन ए, केशव जी। उनतीसवां प्रश्न, इनमें से किस आचार्य ने वाक्यम रसात्मकम काव्यम कहा है? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, विश्वनाथ जी ने।
रसयुक्त वाक्य रचना ही काव्य है, यह इसका अर्थ हुआ। बीसवां प्रश्न, मधुमय वसंत जीवन वन के इस पंक्ति में वसंत किसका प्रतीक है? सही उत्तर है यौवन का। मधुमय वसंत जीवन वन के, तो जीवन लिखा गया है, इसका मतलब है कि यहां यौवन से मतलब है। इक्कीसवां प्रश्न, उपन्यासकार प्रेमचंद्र को आप किस वर्ग में रखेंगे? सही उत्तर है ऑप्शन डी, आदर्शोन्मुखी यथार्थवादी। वो आदर्शोन्मुखी भी थे, आदर्श की बातें भी करते थे, लेकिन यथार्थ से भी रूबरू कराते थे। बाईसवां प्रश्न है, संसार में व्याप्त कलुष और मल, ये मेलिनता लिखा है, मलिनता लिखना होना चाहिए, मलिनता पर कौन पर्दा नहीं डालता? बाईसवें का सही उत्तर है ऑप्शन बी, यथार्थवादी लोग। तेईसवां प्रश्न है, आधुनिकता के बारे में तीन अध्याय किसकी कृति है? सही उत्तर है तेईसवां का option C, doctor Dhananjay Verma की। चौबीसवां प्रश्न है मित्रों, कवि की प्रतिभा की कसौटी उसके बिंबों की शक्तिमत्ता, मौलिकता एवं प्रभाव क्षमता है। यश लिख, ये शह लिखा है, यहाँ यह होना चाहिए। यह कथन किसका है? चौबीसवें का सही उत्तर है ऑप्शन सी, हर्बर्ट रीड का। ये कही ये प्रश्न है मेरी समझ से जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र का आ गया है। पच्चीसवां प्रश्न देखिए, सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर में कौन सा अलंकार है? कवि अच्छा शब्द ढूंढता है, सुवर्ण उसके लिए अच्छा शब्द है, चोर सोना ढूंढता है और व्यभिचारी सुंदर स्त्री। तो यहां सुवर्ण का कई अर्थ है। पच्चीसवें का ऑप्शन बी सही है, श्लेष। जहां एक शब्द, श्लेष का मतलब ही होता है चिपकना, जहां एक शब्द में कई अर्थ चिपके होते हैं वहां श्लेष होता है। छब्बीसवां प्रश्न, ध्वनि को काव्य की आत्मा किस आचार्य ने माना है? छब्बीसवें का ऑप्शन डी सही, आनंद वर्धन ने। सत्ताईसवां प्रश्न है, रसध्वनि को काव्यात्मक काव्यात्मा पद पर किसने प्रतिष्ठित किया? सही उत्तर है ऑप्शन सी, अभिनव गुप्त ने। अट्ठाईसवां प्रश्न, कवि की अनुभूति का साधारणीकरण होता है, यह मत किस भारतीय आचार्य का है? अट्ठाईसवें का ऑप्शन डी सही है, डॉक्टर नगेंद्र का। उनतीसवां प्रश्न है, रस को व्यंजना का व्यापार किसने माना है? उनतीसवें का ऑप्शन डी सही है, अभिनव गुप्त जी ने। अगला है, रस की सत्ता को आत्मगत किसने माना है? सही उत्तर है अभिनव गुप्त जी ने। तो मित्रों, मैं समझता हूं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी लाभकारी होगी। तो ये मत समझिए कि ये वीडियो खाली TGT के लिए है, ये वीडियो PGT वाले सिलेबस से भी मैच करती है, ये वीडियो नेट सिलेबस से भी मैच करती है।
तो मैं समझता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों मित्रों सगे संबंधियों से शेयर करिए और अगर आप नए व्यूअर हैं तो रेड बटन दबा करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ वहाँ जो घंटी का निशान है उसको भी दबाइए ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। तो मित्रों एक बार फिर से आप सभी का धन्यवाद।